Hello friends, welcome back to our channel Learn with Edu Funda. Friends, मैं आ गया हूँ फिर से एक बार लेके आपके बहुत ही शानदार, जानदार और ज़बरदस्त टॉपिक जो हर बार की तरह होता है। और इस बार टॉपिक में है फ्रेंड्स, अभी थोड़ी देर बाद बताऊंगा कौन सा टॉपिक है, क्योंकि इससे एग्जाम में बहुत बार एग्जाम क्वेश्चन पूछा गया और लगभग हर एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है इससे। ऐसा नहीं कि सिर्फ एनटीपीसी या फिर रेलवे वाला कैटेगरी नहीं कर सकते इसको, ये हर एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। और एक से दो क्वेश्चन इसके, एक क्वेश्चन तो मिनिमम फिक्स ही रहता है। अगर आपने एग्जाम दिया होगा तो पता होगा, अभी बताऊँगा टॉपिक क्या है वो। तो बस फ्रेंड्स, आपको क्या करना है, अगर चैनल पर हमारे नए हैं तो वीडियो देखने के बाद वीडियो अगर देख रहे हैं तो लाइक करिएगा और अपने दोस्तों का शेयर करिएगा और subscribe जरूर करिएगा फ्रेंड, क्योंकि आपके सब्स-, आप subscribe करते हैं तो पता चलता है कि हाँ, जैसे आपको वीडियो पसंद आ रहा है, लाइक करेंगे तो इससे पता, पता चलता है कि हमारा जो पढ़ाया जा रहा है वो आपको पहुंच रहा है, फिर मतलब इसको आप ले रहे हैं अच्छे से और इसको समझ रहे हैं अच्छे से। यही होता है आपका लाइक, एक ये बताता है कि हाँ जो भी पढ़ाया गया आपको अच्छे से समझ में आया है। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं आज की हमारी बहुत ही शानदार, जानदार, ज़बरदस्त क्लास जो होगी वो किसकी होगी आज फ्रेंड्स। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं बहुत ही शानदार क्लास। ओके, मैं ले लेता हूँ ये थोड़ा सा आपको दिखाने के लिए क्या आज क्लास होने वाली है। पहले दिखा देता हूँ क्योंकि एक ही टॉपिक है, उस टॉपिक में ऐसा कवर कराया गया, ऐसा कवर कराया गया तो समझिए कि अब उससे बाहर कुछ आना नहीं है, अब उससे बाहर कुछ नहीं आएगा आपका। और बाकी जो मैंने दो टॉपिक पढ़ा दिया था उसमें कुछ जो चीज़ें इसमें छूटी वो कवर करा दी मैंने, टॉपिक में ही उसको कवर कराया है मैंने। तो इससे अगर देख लेंगे, इसको अच्छे से तैयार कर लेंगे आप, तो एनटीपीसी के जितने भी एग्जाम होते हैं, जितने शिफ्ट में एग्जाम होते हैं, उस सब शिफ्ट में एक क्वेश्चन से पक्का ही रहता है कि एक क्वेश्चन तो आएगा ही। तो चलिए देख लेते हैं क्या टॉपिक रहने वाला है हमारा। तो यह है history of space research in India, मतलब कि इंडिया में हिस्ट्री इसका क्या रहा है, कैसे कब आया, कौन से ऑर्गेनाइजेशन कब बना, क्या क्या, कौन सा सैटेलाइट पहले भेजा गया था, उसका नाम क्या था। तो फ्रेंड्स ये सब देखेंगे पूरा हम लोग, पाँच छः स्लाइड है इसमें पूरा इसी के बारे में, मतलब इससे ए टू जेड, इसमें एक इससे बाहर आप कुछ भी नहीं कह सकते हैं कि इससे बाहर कुछ भी नहीं है, क्योंकि सब पता है फ्रेंड्स मैं बहुत रिसर्च करके सब चीज़ लेके आता हूँ आपके सामने। ऐसा नहीं कि बस उठाया लेकर चला आया, बहुत रिसर्च करता हूँ, हर एग्जाम को देखता हूँ, प्रीवियस ईयर देखता हूँ, फिर उसके बाद उसको कलेक्ट करके एक टॉपिक आपको ला के सामने देता हूँ, जिससे आपको अब इससे बाहर ना आने की चांस जीरो परसेंट हो जाए। ये उम्मीद यही करता हूँ कि आपने पढ़ा होगा उसको रीजन ऐसा एजम्पशन और रीजन ऐसा पढ़ा होगा आपने कि एजम्पशन किया था कुछ पॉजिटिव के लिए कि हाँ इसमें जो है काम होगा वो होगा। एजम्पशन तो हम लोग कर लेते हैं, हो सकता है एक आधे परसेंट उसमें ना भी हो, पर हम लोग तो यही मान के चलते हैं कि जो लेके आ रहा हूँ इसी से क्वेश्चन आपको मिलेंगे और इसी से बनेंगे। तो फ्रेंड बस क्या करना है, आप शेयर कर दीजिएगा, subscribe कर दीजिएगा और वीडियो आपको पीडीएफ कहाँ मिलेगी इसकी, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है Telegram Channel, हमारा नाम इसका Learn With Edu Funda है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होगा, वहाँ पे जाके हमारा Telegram Channel ज्वाइन करें, वहाँ से सारे पीडीएफ आपको मिलेंगे। और नोट्स जरूर बनाइए फ्रेंड्स, मैं हर बार बोल रहा हूँ नोट्स आप जरूर बनाएंगे, क्योंकि नोट्स अगर बनाते रहेंगे आप रोज़ ऐसे टॉपिक वाला तो ऐसा होगा एक दिन, मतलब हो सकता है एक डेढ़ महीने बाद आपको एकदम बढ़िया नोट्स तैयार हो जाएगा। जैसे जैसे एग्जाम पास आता रहेगा वैसे आपके नोट्स जो है बहुत ही अच्छे और और अच्छे से लिखिएगा, ऐसा नहीं बस ऐसे अगर नोट्स बना रहे तो ऐसा नहीं बस ऐसे फॉर्मेलिटी पूरा करना, अच्छे से लिखेंगे तो पढ़ने में अच्छा लगता है। और ये अच्छी बात, सही बात है कि अगर साफ़ सफाई रहती है आसपास जगहों में तो उसको और मन लगता है कुछ काम करने में। तो अगर साफ से अच्छे से लिखेंगे ना, बड़े नीट एंड क्लीन, तो आपको खुद भी पढ़ने में मजा आएगा और जल्दी से जल्दी आप उसका ऑब्जर्व करेंगे और ग्रेस्प करेंगे आप चीज़ों को। चलिए फ्रेंड, बिना किसी देरी के अब शुरू करते हैं। हमारा क्लास क्या है आज, देखिए टॉपिक अपने, बस इसी टॉपिक के बारे में पूरा ए टू जेड, मतलब बोला जाता है ना ज़मीन से लेकर आसमान तक पूरा कवर करा दिया गया है। इससे बाहर क्वेश्चन आने की उम्मीद नहीं है। अब आ गया तो फ्रेंड्स कुछ लक भी होता है, वो लक अब कुछ हो सकता है तुक्का में भी सही निकल जाए, तो तुक्का में एक्सपर्ट नहीं बनना है। बस मैं ये कहूँगा कि अगर आपको डाउट में है क्वेश्चन, जैसे आपको लग रहा है फिफ्टी फिफ्टी यहाँ ये हो भी सकता है, इन दोनों में से कोई एक है, तो ज़रूर लगा के आइए आप। तो देखते हैं पहला क्या है हमारा, उन्नीस सौ बासठ में फ्रेंड्स, जी हाँ उन्नीस सौ बासठ में देखिए क्या इनका नाम है, डॉक्टर, डॉक्टर विक्रम साराभाई। इन्होंने एक शुरू किया था ऑर्गेनाइजेशन, उसका नाम क्या था, देखिए कितना बड़ा सा नाम था पहले, Indian National Space Research Committee. Friend मैंने कल या परसों वाले वीडियो में बताया था इसके बारे में, तो आज सिर्फ बताया था इसी के बारे में कि क्या ISRO का पुराना नाम है, मतलब पहले इस नाम से ISRO जाना जाता था, बाद में इसका नाम ISRO कर दिया गया। तो वही ISRO कहीं आया तो मैंने बताया था उसके बारे में, पर डिटेल में बस नॉर्मली बता दिया था ऊपर ऊपर में। तो उन्नीस सौ बासठ में इस नाम से जो है स्थापित किया गया था, इस्टेब्लिश हुआ था क्या, Indian National Space Research Committee, एक कमेटी जैसे बनाई गई थी। और किसने बनवाया था, किसके मतलब हेड उसके कौन थे, डॉक्टर विक्रम साराभाई। और डॉक्टर विक्रम साराभाई क्या बोलते हैं, father of Indian space programme. मतलब इंडिया में जो स्पेस प्रोग्राम शुरू हुआ तो किनके दिमाग की उपज है, तो ये विक्रम साराभाई। इन्होंने ही इसमें अपना कदम बढ़ाया, अपना आइडिया दिया और इसी को इम्प्लीमेंट करके एक नया कमेटी बना दिया गया। और यही कमेटी आगे बढ़ते बढ़ते ISRO में कन्वर्ट हो गई, जो ISRO अब हम लोग जानते हैं बहुत ही कॉमन हो गया, हर बच्चा बच्चा जानता होगा ISRO के बारे में, क्योंकि ISRO ने ऐसा मतलब इसका इतिहास इतना स्वर्णिम रहा है कि इतिहास से लेकर अभी तक काफ़ी इसने अच्छा काम किया ISRO ने, और कम संसाधनों में कम बजट में भी ऐसे ऐसे चुनौतियों को इसने पूरा किया है जो बड़े बड़े देश जो बहुत बजट लगा के भी नहीं कर पाते हैं। तो चलिए देखते हैं, पता ही चल गया आपको विक्रम साराभाई आपको याद रखना है। इनको क्या बोलते हैं, father of Indian space programme. किस नाम से स्थापित किया गया था, उन्नीस सौ बासठ। फ्रेंड्स याद ध्यान देना आपको, उन्नीस सौ बासठ में हुआ था। फ्रेंड्स स्टार्टिंग में मैंने सिर्फ इंडिया का ही कवर किया, इंडिया को ही कवर किया। लास्ट में कुछ क्वेश्चन ऐसे मिले जो बहुत ही फेमस और बहुत ही एग्जाम पूछे गए हैं, वो इंटरनेशनल लेवल के भी कवर कर दिया है मैंने, जो NASA वो सब करते हैं सब वो सब भी। तो उन्नीस सौ बासठ में इंडियन स्पेस और रिसर्च स्पेस कमेटी वो सब हो गया। अब अगला देख लेते हैं उन्नीस सौ तिरसठ। उन्नीस सौ तिरसठ में फ्रेंड भारत का पहला, भारत का पहला क्या छोड़ा गया था, देख सकते हैं आप, रॉकेट, साउंडिंग रॉकेट था। क्या किसने बनाया था, यूएसए ने बनाया था, उसका नाम था नाइके अपाचे, नाइके अपाचे नाम था उसका। लॉन्च फ्रॉम कहाँ से लॉन्च किया गया था इसे, ये किया था टर्ल्स। टर्ल्स फ्रेंड्स का फुल फॉर्म है आपका Thumba Equatorial Rocket Launching Centre, Thumba Equatorial Rocket launching station, centre है स्टेशन, ये कहाँ पे? केरल में है। फ्रेंड्स यहाँ से इसको लॉन्च किया गया था, भारत का पहला साउंडिंग रॉकेट था। फ्रेंड्स ये बहुत ही गर्व की बात थी उस समय कि ये पहला, पहली बार था जो हालांकि ये बना यूएसए में था, पर लॉन्च कहाँ से किया गया था? भारत से लॉन्च किया गया था। भारत में कहाँ से बात करें तो केरला से। इसका नाम क्या था, कहाँ से? टर्ल्स। उन्नीस सौ तिरसठ में इंडिया फर्स्ट साउंडिंग रॉकेट आप देख सकते हैं, मेड बाय यूएसए, यूएसए के द्वारा बना। इसका नाम क्या था? नाइके अपाचे। फ्रेंड्स ये बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, तो इसको आप एकदम नोट्स बनाइए, याद रखिए इन सब चीज़ों को। अब देखते हैं nineteen sixty nine, nineteen sixty nine बताया था फ्रेंड्स, जो ये कमेटी थी इसी को ही आगे जाके क्या कर दिया गया था, ISRO में कन्वर्ट कर, मतलब इसका नाम जो है एक बार फिर से क्या गया, एक बार दोबारा नाम दिया गया, उसको क्या कर दिया, जैसे अभी नाम बहुत बदलने का ट्रेंड आ गया है कि इस नाम को बदल के कुछ कर दिया गया, किसी नाम को बदल कुछ कर दिया गया, तो वही था, इस नाम को बदल करके ISRO कर दिया गया। तो वही देखिए नाइनटीन सिक्सटी नाइन में I N S R C, इसी का नाम Indian National Space Research Committee का नाम बदल क्या कर दिया, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर, फिफ्टीन अगस्त नाइनटीन सिक्सटी नाइन इसे क्या कर दिया, ISRO कर दिया गया, Indian space research organisation ISRO उसका नाम कर दिया गया। कब? नाइनटीन सिक्सटी नाइन में पंद्रह अगस्त के दिन। किसका नाम बदला गया था? यही Indian National Space Research Committee को। तो फ्रेंड देख सकते हैं कि इसको सात साल लगे पर इसका नाम बदल गया और वही नाम अभी तक बना है, और मुझे लग रहा है भविष्य में इसी नाम से आगे बढ़ता रहे, क्योंकि ये नाम जो है अपने आप में ही एक मिसाल बन गया है और इसकी हर काम जो है एक मिसाल की तरह है। तो फ्रेंड बस समझ सकते हैं कि जो भी काम किया इस ISRO ने बहुत अच्छा किया है, बहुत ही उमदा लेवल का है वो। अगला देख सकते हैं nineteen seventy two, nineteen seventy two में स्पेस प्रोग्राम को आसान बनाने के लिए, जो स्पेस प्रोग्राम था इसको आसान बनाने के लिए इसको दो भाग में डिवाइड, डिवाइड कर दिया गया। क्या क्या उसका नाम था? स्पेस कमीशन और स्पेस डिपार्टमेंट। स्पेस कमीशन और स्पेस डिपार्टमेंट, और स्पेस डिपार्टमेंट के ही अंदर क्या आता है आपका ISRO, मतलब उसी के सुपरविजन में ISRO काम करता है आपका। थोड़ा आसान बना, जैसे नहीं होता कि बहुत सारा अब जिम्मेदारी मिल गई तो हो सकता है थोड़ा, जैसे अब मान लो कोई प्रधानमंत्री है तो प्रधानमंत्री के अंदर बहुत सारी जिम्मेदारियाँ, तो इसलिए छोटे छोटे मंत्री डिवाइड कर देंगे हर काम को करने के लिए। तो इसी तरह उसको डिवाइड कर दिया गया दो भाग में, स्पेस कमीशन और स्पेस डिपार्टमेंट, और स्पेस डिपार्टमेंट में ही आपका आता है ISRO. तो मैं कहता हूँ फ्रेंड्स जितने भी इसमें पॉइंट बताए गए हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप बस समझिए कुछ भी करिए, रट जाइए इन सब चीज़ों को, दिन रात पढ़िए, जो भी करिए, पर इन सब पॉइंट्स आपको याद होने चाहिए। और नोट्स जरूर बनाइए फ्रेंड। नोट्स के लिए मैं हर बार कहूँगा आपको, क्योंकि सब जो चीज़ें मिल रही हैं आपको ढूंढने से मिलेंगी, ऐसा नहीं कहूँगा नहीं मिले, क्योंकि मैं भी ढूंढ के ही कहीं से लाया हूँ, पर आपको भटकना पड़ेगा क्योंकि आपके पास इतना टाइम नहीं होता है। मेरे पास मतलब यही काम ही है मेरा पढ़ाना आपको, तो अच्छे अच्छे से कंटेंट ला के देना, तो इसलिए मैं आपके लिए मेहनत करता हूँ। और आपका काम क्या है कि आप ये सब चीज़ें जो मिल रही है मेहनत करने के बाद आपके पास पहुँच रही है, उसको अच्छे से नोट्स बनाइए, उसको अच्छे से तैयारी करिए, ताकि इससे क्वेश्चन अगर आ गया तो छूटे ना आपसे। बस यही कहने का मोटिव है कि अगर इससे क्वेश्चन आ रहा है छूटे ना। चलिए देखते हैं अगला।
ये हो गया था आपका इधर वाला तो हो गया पूरा उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ उनहत्तर, उन्नीस सौ तिरसठ। ISRO बता ही दिया था मैंने, स्पेस डिपार्टमेंट के अंदर ही आता है। विक्रम साराभाई, विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र तिरुवनंतपुरम। तो फ्रेंड्स बहुत इसको काम को आसान बनाने के लिए हर जगह डिपार्टमेंट स्थापित कर दिया गया, जिससे कहीं रॉकेट का डिज़ाइन तैयार होता है, कहीं वहाँ पे उस पर रिसर्च किया जाता है कि कैसे क्या करना है, कहीं वहाँ से छोड़ा जाता है, उसको लॉन्च किया जाता है। तो फ्रेंड्स ये कई जगह डिवाइड कर दिया गया। तब देखते हैं कि कहाँ पे कौन सा काम होता है और उसका नाम क्या है, क्योंकि नाम भी कई बार पूछा गया है। और सी बी टी वन जो हुआ था उसमें कई शिफ्ट पूछ दिया था कि ये वाला जो केंद्र है कहाँ पे है, इसमें काम क्या होता है, तो यही सब देखना है। अब देखिए विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र कहाँ पे है, विक्रम साराभाई आपको याद रखना है, विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र कहाँ पे है आपका, तिरुवनंतपुरम में है। यहाँ पे क्या होता है, रॉकेट अनुसंधान प्रक्षेपण यान विकास किया जाता है, मतलब रॉकेट जो होता है इसका विकास किया जाता है वहाँ पे। और यहीं पे क्या क्या बना है आपका P S L V. Friends आपको पता होगा पी एस एल वी के बारे में, अगर नहीं पता तो इसका फुल फॉर्म होता है polar satellite launch vehicle, polar satellite launch vehicle, G S L V और ए एस एल वी। तो फ्रेंड ज़्यादातर पूछा गया आपका ये और ये, इसका जियो सिंक्रोनस कर सकते हैं लॉन्च व्हीकल, बाकी ये पूछा नहीं गया, दो ही जो बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया सिर्फ फुल फॉर्म ही इसका। तो आप उम्मीद करता हूँ कि समझ में आ गया होगा। आपको ये याद रखना है कि विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र कहाँ पे है, तो है आपका तिरुवनंतपुरम में। और यहाँ पे क्या होता है आपका रॉकेट अनुसंधान होता है, यहीं पे इसको विकास मतलब डेवलप किया गया सब चीज़ों को। अगला देखते हैं सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र। सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र इसको ब्रेक शॉर्ट में बोल सकते हैं, शार बोलते हैं, एस एच ए आर। ये कहाँ पे है आपका, श्री श्री हरिकोटा। श्री हरिकोटा फ्रेंड बहुत ही कॉमन नाम है, बहुत सारे यहाँ पे परीक्षण भी होते हैं, कुछ दिन पहले हुआ था तो अपने करंट अफेयर में बताया भी था मैंने उस चीज़ को। ISRO द्वारा, सॉरी ISRO ISRO उपग्रह केंद्र, ISRO उपग्रह केंद्र कहाँ पे है, ये है आपका बेंगलुरु में। तो आपको याद रखना है फ्रेंड, जैसे ये नाम है यहाँ पे ऐसे दे देगा ISRO उपग्रह केंद्र कहाँ पे, तो बेंगलुरु में हो सकता है मैच कराने के लिए दे दे, हो सकता है पूछ दे कि कहाँ पे है, तो आपको याद रखना है। सतीश धवन कहाँ पे, श्री हरिकोटा में, विक्रम साराभाई तिरुवनंतपुरम में, ISRO उपग्रह केंद्र कहाँ पे है, बेंगलुरु में। तो इस तरह फ्रेंड आपको याद रखना सब चीज़ों को। यहाँ पे क्या होता है, परियोजनाओं का डिज़ाइन या फिर डिज़ाइन तैयार किया था कि मतलब कैसे इसकी हाइट कितनी होगी, इसमें वेट कितना होगा, क्या क्या इसमें फ्यूल किस तरह का होगा, सब ये सब बहुत ही रॉकेट Science है, समझ सकते हैं। रॉकेट Science अपने आप में ही बहुत बड़ा वर्ड होता है, तो मुझे बहुत ये सब बहुत डिटेल में नहीं पता है कि क्या होता है एग्जैक्टली इसमें, पर यही होता है कि जो रॉकेट का डिज़ाइन जो होता है यहीं पे उसको प्रिपेयर किया जाता है, उसका पूरा एक फ्लो चार्ट बनाया जाता है। और क्या होता है, डिज़ाइन होता है, निर्माण किया जाता है यहाँ पे, और परीक्षण काम होता है, मतलब उसमें क्या उसमें रिसर्च होता है कि कैसे क्या इसमें करना है सब चीज़ें। तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स ये भी स्लाइड आपको क्लियर हो गया होगा, क्योंकि इसमें बहुत समझाना नहीं है, जो भी आपके सामने लिखा हुआ है बस उसी को मैं पढ़ दे रहा हूँ, ताकि जैसे होता है रेडियो, रेडियो सुनना होता है उसी तरह रेडियो तरह सुन लीजिए मुझे, और इसके बाद क्या करिए आप नोट नोट करते रहिएगा। ये मैं हर बार कहूँगा नोट करते रहिए इन सब चीज़ों को। अभी हो सकता है याद हो, बाद में भूल जाएंगे तो दिक्कत हो सकती है आपको।
दिक्कत क्या होगी, बाद में भूल जाएंगे तो फिर पीडीएफ, पीडीएफ मिलेगा ये आपको, बाकी यूट्यूब पे पड़ा ही रहेगा, ऐसा थोड़ी कि हट जाएगा। और यही रहेगा कि अब बनाते रहेंगे, साथ साथ पढ़ते रहेंगे तो आपको तैयार होता रहेगा चीज़ें, ऐसा नहीं कि बर्डन की तरह नहीं फील होगा। अंतरिक्ष उपयोग केंद्र, अंतरिक्ष उपयोग केंद्र फ्रेंड्स से कई बार पूछा गया एग्जाम में, इसको बोल सकते हैं application centre, space application centre. तो कहाँ पे? अहमदाबाद में। यहाँ पे क्या होता है? दूरसंचार टीवी, दूरसंचार होता है, टीवी वाले जो सैटेलाइट होते हैं उनका होता है, मौसम विज्ञान, भूमापन और पर्यावरण पर्यवेक्षण, ये सब काम जो है यहाँ पे होता है। कहाँ पे आपका? अहमदाबाद में। इसका नाम क्या है? अंतरिक्ष उपयोग केंद्र, आपको याद रखना है फ्रेंड नाम ये। भौतिक अनुसंधान प्रयोगशाला, ये कहाँ पे है? भौतिक अनुसंधान प्रयोगशाला, ये भी आपका है अहमदाबाद में। देख सकते हैं दोनों जो है आपका अहमदाबाद में। यहाँ पे क्या होता है? अंतरिक्ष और संबंधित विभाग के अनुसंधान एवं विकास कार्य, अंतरिक्ष और संबंधित विभाग से जितने भी रिलेटेड आपका डिपार्टमेंट है उसी के कार्य होते हैं। मुख्य नियंत्रण सुविधा, एक होता है मुख्य नियंत्रण सुविधा, ये क्या मेनली इसका काम क्या है, ये सब नियंत्रित करता है, मतलब कि लॉन्च तो हो गया रॉकेट, अब उसके बाद उसको कैसे उसको सैटेलाइट जो है पहुंचना, उसको ऑर्बिट में कैसे उसको लैंड करना, तो ये सब ये काम देखता है। ये आपका मुख्य नियंत्रण सुविधा, ये काम क्या करता है? उपग्रह के प्रक्षेपण के बाद उपग्रह के हर मोमेंट, मतलब हर घड़ी कहाँ पहुँचा है, कितनी स्पीड है, कब उसको ब्लास्ट होगा, उसमें सब होता है सब निगरानी और स्थापना यही देखता है, मतलब जाके लैंड हो जाए, ऑर्बिट होने फिक्स हो जाए, ये सब यही देखता है। चलिए देखते हैं अगला स्लाइड, आर्यभट्ट। यहाँ फ्रेंड्स आप चलते जैसे हम कहाँ पहुँच गए, आर्यभट्ट। आर्यभट्ट हमारे जब पता है कि बहुत ही फेमस है, बहुत बार एग्जाम पूछा गया है, चाहे एसएससी हो, चाहे रेलवे हो, चाहे बैंकिंग हो। तो आर्यभट्ट कब छोड़ा गया था? 19 अप्रैल 1975 को। फ्रेंड्स मैंने पिछले वाले किसी वीडियो में बताया भी था इसके बारे में, फिर एक बार बता दे रहा हूँ अच्छे से ताकि आप पूरे डिटेल में इसका जान जाएँ। आर्यभट्ट उन्नीस अप्रैल उन्नीस सौ पचहत्तर को ये स्वदेशी उपग्रह था, मतलब स्वदेश भारत में निर्मित हुआ था, भारतीय तकनीक से बना था यूएसएसआर के। उस समय जो यूएसएसआर था, अभी हालांकि वो रशिया हो गया, पर वो क्या था, पहले यूएसएसआर नाम से जानते हैं। वैंकानूर अंतरिक्ष केंद्र से इंटरकॉस्मोस, वैंकानूर अंतरिक्ष केंद्र से इंटरकॉस्मोस जो इसका यान था जो लेके गया था, प्रक्षेपित किया गया था। इसे छः माह के लिए छोड़ा गया था, सिर्फ छः माह के लिए। पर इसने जैसे पचहत्तर में छोड़ा गया था, लेकिन अस्सी तक इसने अपना रिपोर्ट भेजा, इमेजेस जो होते हैं वहाँ का डेटा इसने भेजा था। किसने? आर्यभट्ट ने। तो आर्यभट्ट आपको याद रखना, डेट काफ़ी बार पूछा गया ये, तो उन्नीस अप्रैल उन्नीस सौ पचहत्तर और इंटरकॉस्मोस यूएसएसआर के बैंकानूर अंतरिक्ष केंद्र में तीन चार पॉइंट जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है सब चीज़ें। एप्पल फ्रेंड देखते हैं अब इसके बाद भारत में पहला क्या है, पहला सैटेलाइट कौन सा है, कौन सा आ, मौसम से रिलेटेड पहला सैटेलाइट कौन सा, कौन पढ़ाई से रिलेटेड कौन सा पहला सैटेलाइट गया था, तो ये सब देख लेते हैं। तो एप्पल जो था भारत का पहला संचार उपग्रह, कौन? एप्पल। एप्पल जो है भारत का पहला संचार उपग्रह का नाम क्या था? एप्पल था। अंतरिक्ष में प्रवेश करने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी? कल्पना चावला। प्रथम भारतीय की बात करें तो कौन थी? कल्पना चावला। उन्नीस सौ संतानवे में गई थी, हालांकि इनका वो वापस आते टाइम गड़बड़ हो गया था, नहीं बच पाई थी। ये कहाँ की थी? हरियाणा की थी। कहाँ की थी? हरियाणा की थी। उन्नीस सौ नाइनटीन नाइन्टी सेवन और पहली भारतीय महिला Kalpana Chawla. Stud sat, stud sat एक सैटेलाइट का नाम था, स्टड सैट शैक्षणिक उपग्रह था, पढ़ाई रिलेटेड ये सब किया गया था इसको। ये देखते हैं अगला, मैट सेट, मैट सेट जो था P S L V C four, P S L V C four से लॉन्च किया गया था। इसका नाम पहला क्या था, ये पहला मौसम संबंधी उपग्रह, मतलब मौसम की जो जानकारी मिलती है ये पहला इसी को भेजा गया था इसके लिए। अगला देखते हैं जी सैट। जी सैट ये क्या था, आपका संचार संबंधी उपग्रह था। ये भी भारत का पहला कृत्रिम उपग्रह, जो भारत का पहला अगर आर्टिफिशियल बोला जाए उपग्रह की, तो इसका नाम क्या था, रोहिणी। क्या, रोहिणी। सरल एक नाम था सरल, जैसे आपका ये रोहिणी, उस तरह सरल ये क्या था, समुद्री अध्ययन के लिए इसको छोड़ा गया था। अंतरिक्ष प्रथम भारतीय, अंतरिक्ष प्रथम भारतीय, भारतीय की बात वहाँ पर कहते हैं भारतीय महिला थी। अब यहाँ देखना है कि प्रथम भारतीय तीन अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी को, three third of April nineteen eighty four को कौन गए थे, इनका नाम था, जिनका नाम था राकेश शर्मा। फ्रेंड समझ सकते हैं राकेश शर्मा बहुत बार आपने पढ़ा होगा, इनके बारे में जाना भी होगा। ये कौन से सैटेलाइट से गए थे, Soyuz T two, Soyuz, Soyuz ये यहाँ पे चाइनीज, उसका जापानीज नाम है सोयूज टी टू, कजाकिस्तान के बैंकानूर, ये थोड़ी बैंक कानून नहीं, बैंकानूर देखा था अपने लास्ट स्लाइड में, उस किससे गए थे, कॉस्मोड्रोन से गए थे। कॉस्मोड्रोन से बैंकानूर, सोयज टी टू, और नाम था क्या इनका, राकेश शर्मा। और ये कौन से कौन सी ईयर में गए थे, 1984 में। तो आपको तीन चार पॉइंट जो है बहुत अच्छे से याद कर लेना है, क्योंकि ये सब पॉइंट जो है आपको हर क्वेश्चन में, हर पॉइंट जो है हर क्वेश्चन बन सकता है। इसमें कुछ ही पूछ सकता है कि किससे गए थे, कब गए थे और, और उसका नाम क्या था। अंतरिक्ष में पहला मानव, फ्रेंड्स ये तो हो गए भारतीय। अब देखते हैं पहला मानव कौन गया था, भारतीय और विदेशी नहीं बल्कि मतलब ओवरऑल देखा जाए तो पहला कौन गया था, तो ये गए थे 1961 में। वो किससे गए थे, वेस्टॉक वन से गए थे। इनका नाम क्या था, यूएसएसआर के थे, इनका नाम था मेजर यूरी गैगरिन। क्या नाम था, यूरी गैगरिन। अंतरिक्ष में पहले हो गए 1961, यूएसएसआर के थे मेजर यूरी गैगरिन। अंतरिक्ष में पहली महिला, ये तो हो गए पहला मतलब मेल की बात हो गई, यहाँ पे पहली फीमेल देखा जाए तो देखिए 61 में गए थे, ये 63 में गई थी। इनका सैटेलाइट जिससे गई थी कि उसका नाम क्या था, वेस्टॉक टू, यानी कि सेकंड कह सकते हैं, गई थी। इनका नाम क्या था, वैलेंटाइन तेरेस्कोवा। तेरेस्कोवा, ये थोड़ा सा वो गलत हो गया लिखने में क्योंकि नाम थोड़ा सा अजीब टाइप का रहता है इन लोगों का, तो वो लिख नहीं पाता जल्दी से वो। और ये भी यूएसएसआर, हिसार नहीं बल्कि यूएसएसआर की थी ये भी, वही की। सबसे पहला उपग्रह, सबसे पहला उपग्रह क्या था, 1957 में छोड़ा गया था। ये किसके द्वारा, यूएसए द्वारा, यूएसएसआर द्वारा लॉन्च किया गया था पहला उपग्रह। ये कौन था, पहला उपग्रह 1957। देख सकते हैं फ्रेंड, सबसे पहला वाला डेट यही है आपका। इससे पहले, इसके पहले कुछ नहीं हुआ था, इसके बाद ही जितने भी हुए हैं, जैसे अब भारत की बात करें तो उन्नीस सौ बासठ से ही शुरू हुआ था, और ये देखिए 1957 की बात हो रही है यहाँ पे। अंतरिक्ष में पहला जीव, अंतरिक्ष में पहला जीव जो गया था वो कब गया था, देख सकते हैं 57 की बात है। 57 में ही कुछ महीनों बाद इसको भेजा गया था। इसका स्पुतनिक सेकेंड से गया था, जिससे ये गई थी आपकी ये तो वेस्टॉक सेकेंड था, स्पुतनिक सेकेंड से गया था। इसका नाम क्या था? लाइका। एक कुत्ता था, कुतिया बोल सकते हैं उसे, जो वो उसका नाम क्या था? लाइका। लाइका जो था ये भी बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। ये पहला जीव था जो अंतरिक्ष में गया था 1957 में। इसका किससे गया था? स्पुतनिक सेकेंड। अभी देख रहे हैं स्पुतनिक का वो भी आ रहा है, रशिया का है ये भी, क्या वैक्सीन, उसी नाम से इसको आगे बढ़ा दिया गया है। लूना नाइन, लूना नाइन चंद्रमा पर उतरने वाला पहला यान था। लूना नाइन, लूना नाइन चंद्रमा पर उतरने वाला पहला यान था। तो फ्रेंड्स आपको सारे पॉइंट याद रखना है क्योंकि सब फैक्ट है, बहुत कुछ समझाने वाली बात नहीं है इसमें, जो पूछेगा ऐसे ही पूछेगा। इसमें नहीं पूछ देगा चंद्रमा पर उतरने वाला पहला उपग्रह, पहला यान, तो इसमें ऐसे ही ऑप्शन दिए रहेंगे, आपको कर देना है बस ठीक। मंगल ग्रह पर उतरने वाला, मंगल ग्रह पर देखिए यहाँ पर चंद्रमा था, यहाँ पर मंगल की बात कर रहा है। उतरने वाला प्रथम यान था वाइकिंग वन। कौन? वाइकिंग वन। तो आपको क्या मंगल ग्रह वाइकिंग वन, चंद्रमा लूना नाइन। अंतरिक्ष में तैरने वाला प्रथम व्यक्ति, तैरने वाला, आपने पता है कि अंतरिक्ष में तैरा जाता है, तो कौन है? एलेक्सी लियोनो। क्या? Alexei Leonov. Apollo 11 friends ये भी बहुत ही फेमस है, पढ़ा होगा आपने अपोलो 11 के बारे में, क्योंकि अपोलो 11 ही था जिसमें नील आर्मस्ट्रॉन्ग थे और एडविन एल्ड्रिन थे और एक और थे। फिलहाल इंपॉर्टेंट दो मेन तो यही है, बाकी कभी कभी पूछ लिया गया कुछ एग्जाम में दूसरे वाले का नाम भी। तो आपको 1969 में फिर समझ सकते हैं 1969 में हमारा जो वो अंतरिक्ष केंद्र है उसका नाम बदल के ISRO कर दिया गया था और 1969 में लोग कहाँ चंद्रमा पहुँच गए थे। कौन कौन? नील आर्मस्ट्रॉन्ग और ये पहले व्यक्ति थे जिन्होंने वहाँ पे चहलकदमी की थी, मतलब चले थे वहाँ पे, और दूसरे थे आपके एल, एडविन एल्ड्रिन। तो फ्रेंड्स ये सब सारे फैक्ट है, आपको नोट करते रहना है। अब आपको भी ऐसे ही बनाना है कि जैसे आप कुछ दो तीन कलर का पेन यूज कर सकते हैं, लूना नाइन तो आपको अंडरलाइन कर सकते हैं, जो अंडरलाइन करें या फिर हाईलाइट कर सकते हैं, या फिर कलर पेन का जो है चेंज कर सकते हैं। जैसे आप ब्लू से लिख रहे हैं, बीच में थोड़ा रेड कर दीजिए जो मेन की पॉइंट है उसका। इस तरह से आप कलरफुल बनाएंगे तो आपको देखने में भी अच्छा लगेगा और जो मेन पॉइंट रहता है उस पर फोकस जल्दी पड़ता है कि हाँ ये मेन इसमें पॉइंट है, आपको रिविजन करने में आसानी हो जाएगा, ज़्यादा टाइम देना नहीं पड़ेगा आपको। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स सारे क्वेश्चन जो है आपके क्लियर हो गए। मुझे नहीं लग रहा इससे बाहर कुछ पूछेगा, अगर इससे बाहर पूछता भी है तो उसके चांसेस बहुत कम है, मतलब चार पंचानवे परसेंट इसी से पूछेगा, बाकी पाँच परसेंट चांसेस है आपके बाहर से भी क्वेश्चन आ सकते हैं। और बाकी मैंने फ्रेंड्स इसके बारे में और जो था वो चंद्रयान फर्स्ट, चंद्रयान सेकेंड और मंगलयान, ये सब मैंने टॉपिक एक दिन पढ़ाया था, उसी में कवर करा दिया था उस सब चीज़ों को। तो बस सारे अब चीज़ें मुझे लग रहा है कि सारे जो है इसके पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखा जाए रेलवे के पॉइंट ऑफ व्यू से तो पूरा कवर हो गया ये, इससे बाहर अब क्वेश्चन नहीं आने की संभावना है। तो बस आप क्या करेंगे, इसको अच्छे से नोट्स बना लीजिए और इसका अच्छे से रिविजन करिए ताकि आपको जो जो पॉइंट्स है ये सब कम से कम तैयार हो जाए, क्योंकि सिर्फ लिखना पढ़ाना बड़ी बात नहीं है, आपको तैयार करना बहुत बड़ी बात है। तो आप तैयार कर लेंगे तो फ्रेंड्स ये जो जितना पढ़ें आप उतना ही तैयार करके जाएँ, अच्छे से कर लें उसको। अगर उसमें से कुछ गलती ना हो तो आप सेलेक्ट आसानी से हो जाएंगे और एकदम सिक्योर रहेंगे कि आप जो है आपका सिलेक्शन रुकने वाला नहीं है। बस ये होता है कि आप तैयारी तो कर रहे हैं, नोट्स बना रहे हैं, पढ़ भी रहे हैं, पर यही है कि तैयार नहीं कर पा रहे अच्छे से, एग्जाम में आ रहे तो कन्फ्यूज हो जाते हैं। एग्जाम में कन्फ्यूज तभी होंगे फ्रेंड्स जब आपकी तैयारी में थोड़ी सी कमी रह जाएगी, तब कमी बोलूँगा मैं, कमी रह जाएगी तभी ऐसा नहीं हो पाएगा। क्योंकि प्रैक्टिस अगर जितने जितनी ज़्यादा करेंगे उतनी ही ज़्यादा आपकी वो होता है परफेक्शन आता रहता है, आपका हाथ जो है कंट्रोल में होता है कि ये क्वेश्चन जो है ये नेगेटिव मार्किंग दे सकता है मुझे, तो इसको अटैम्प्ट नहीं करना है। तो ये सब चीज़ें होती है, स्ट्रेटेजी होती है फ्रेंड, ये सब एग्ज़ाम क्वालिफाई करने के, क्योंकि बहुत पढ़े लिखे लड़के जो होते हैं बहुत से तैयार करके जाते हैं एग्जाम में, पर गलती कर बैठते हैं वहाँ पे। तो बस आपको ये सब नहीं करना है, बस हमारे साथ बने रहिए। आपको हर चीज़ ऐसे गाइड गाइड करता रहूँगा, हर जगह हर पॉइंट पे आपको गाइड करता रहूँगा और आपको सिलेक्शन जो है आपका श्योर कर दूंगा। बस आप अपना साथ, हमारा साथ दीजिए और अपनी तरफ से पूरी कोशिश करिए अच्छे से अच्छी चीज़ पढ़ने की। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ाई करिए, मस्त रहिए। और इसका पीडीएफ कहाँ मिलेगा आपको, लिंक लिखा होगा उसी में, आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होगा, उसका नाम है Learn With Edu Funda. वहाँ जाके चैनल ज्वाइन करिए, वहाँ से पीडीएफ आपको मिल जाएगा। चलिए फ्रेंड, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बने रहिए और मस्त रहिए।